कल से खत्म होगी शनि की साढ़े साती, इन पाँच राशियों को मिलेगी अपार खुशियाँ। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को न्याय का देवता बताया गया है। ऐसा बताया जाता है कि शनिदेव मनुष्य को उनके कर्मों के हिसाब से शुभ या अशुभ फल देते हैं। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि की शुभ स्थिति है तो इसकी वजह से उस व्यक्ति को अपने जीवन में सभी सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। उस व्यक्ति का जीवन हँसी खुशी में व्यतीत होता है, परंतु अगर किसी व्यक्ति के कुंडली में शनि की अशुभ स्थिति होती है तो इसकी वजह से जीवन में एक के बाद एक कई प्रकार की परेशानियाँ उत्पन्न होने लगती है। व्यक्ति को अपने काम काज में सफलता नहीं मिलती, किसी न किसी वजह से अक्सर वह व्यक्ति परेशान रहता है। शनिदेव की चाल बहुत धीमी होती है। यह एक राशि से दूसरी राशि में अपना स्थान बदलने में ढाई वर्ष लगा देते हैं। यानी अगर किसी व्यक्ति की राशि में शनिदेव उपस्थित हैं तो ढाई वर्षों तक उसका प्रभाव रहेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर किसी इंसान के ऊपर शनि की महादशा, शनि की साढ़े साती और शनि ढैया का प्रभाव है तो जीवन में उसके कई प्रकार की परेशानियाँ उत्पन्न होने लगती है। दोस्तों, आपके ऊपर शनि भारी है या नहीं, इसे कैसे पहचान सकते हैं? इसके लिए ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे संकेत बताए गए हैं जिनकी सहायता से आप इस बात को जरूर जान सकते हैं। आपको हम बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिन लोगों के ऊपर शनि भारी रहता है उन लोगों के सिर के बाल गिरने लगते हैं। ऐसे संकेत इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि उस व्यक्ति के ऊपर शनि की छाया पड़ना शुरू हो चुकी है। अगर आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत मिल रहे हैं तो तुरंत आप शनिदेव को प्रसन्न करने का उपाय कीजिएगा। दोस्तों, शनि अशुभ होने की वजह से व्यक्ति गलत कामों की तरफ जाने लगता है, व्यवहार में उसके बदलाव आ जाता है, मन में कई तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। व्यक्ति को किसी न किसी से नुकसान का सामना करना पड़ता है। शनि भारी होने पर व्यक्ति का स्वभाव बदल जाता है, शरीर में आलस्य भर जाता है, व्यक्ति के काम को टालने की आदत होने लगती है। इतना ही नहीं, बल्कि शनि खराब होने की वजह से कामकाज में बाधाएँ उत्पन्न होने लगती है, बनता बनता काम भी बिगड़ जाता है। शनि खराब होने की वजह से स्वभाव में नकारात्मकता देखने को मिलती है। बाल, नाखून, दाढ़ी हमेशा बड़े होते हैं। इंसान की रुचि मांस मदिरा खाने पीने में अधिक होने लगती है। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर शनि का अशुभ प्रभाव है तो इसकी वजह से उसके जूते चप्पल चोरी हो जाते हैं, घर की दीवारें अचानक से गिर जाती है, पालतू जानवर की अचानक से मृत्यु हो जाती है। इंसान नौकरी या फिर बिजनेस को लेकर अधिक परेशान होने लगता है। दोस्तों, अगर आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत नज़र आते हैं तो आपको तुरंत सावधान हो जाना चाहिए और भगवान शनिदेव को प्रसन्न करने का उपाय करना चाहिए। शनिदेव के प्रकोप से बचने के लिए ज्योतिष शास्त्र में बहुत ही उपाय बताए गए हैं।
जिन पर हनुमान जी की उपासना, शनि चालीसा का पाठ, महामृत्युंजय मंत्र का जाप, शनि का यानी कि अष्टक जो शनि अष्टक होता है उसका पाठ करें, सूर्यदेव की उपासना, पीपल के वृक्ष का पूजन, काले घोड़े की नाल वाली अंगूठी की धारण करना आदि प्रमुख है। शनिदेव से संबंधित मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनिश्चराय नमः या फिर ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। इस मंत्र को कम से कम 108 बार जाप ज़रूर करें। इनसे शनिदेव जल्द से जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। साथ ही शनि मंत्र के जाप करने के बाद शनि देव को आप यानी सरसों का तेल ज़रूर चढ़ाएँ। दोस्तों, भगवान शनिदेव उस व्यक्ति पर प्रसन्न हो जाते हैं अगर इनकी निरंतर इसी तरह से पूजा पाठ करें तो। दोस्तों दोस्तों यदि आप इनमें से कोई उपाय निरंतर अपने जीवन में करते हैं तो भगवान शनिदेव की अपार कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर बनी रहेगी और इससे आप बहुत कम मेहनत किए बिना ही अपने जीवन में तमाम सुख सुविधाओं की प्राप्ति कर सकते हैं। दोस्तों, बता दें कि लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और हर कोई यही चाहता है कि उस पर माता लक्ष्मी जी की अपार कृपा बनी रहे, जिससे उसके जीवन में कभी भी सुख समृद्धि की कमी ना हो। इसी क्रम में ज्योतिष के मत के अनुसार ग्रहों की चाल के कारण कल से ऐसे संयोग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, कल सुबह से माता लक्ष्मी जी और भगवान शनिदेव के साथ एक महाशुभ संयोग बन रहा है, क्योंकि माता लक्ष्मी और भगवान शनिदेव कल से प्रसन्न हो रहे हैं, जिससे की वजह से, जिसकी वजह से कुछ राशियों पर अब भगवान शनिदेव और माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बरसने वाली है। कुछ राशियों की अब किस्मत चमकने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों के बारे में व होने वाले लाभ के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक पूरा अवश्य देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है मेष राशि। मेष राशि की आपको बता दें कि अब आपका बुरा वक्त अब खत्म होने वाला है। अब आपकी साढ़े साती खत्म हो जाएगी और विशेष रूप से साढ़े साती का कोई प्रभाव नहीं रहेगा। भगवान शनिदेव की अपार कृपा बनी रहेगी। इस राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर शनिदेव मेहरबान है और मेहरबान रहने वाले हैं। इस राशि वाले व्यक्तियों को मान सम्मान की अब प्राप्ति होगी। आने वाला समय आपके लिए सफलता हासिल होने के योग बन रहे हैं। इसके साथ ही साथ स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर लेंगे। घर परिवार में आपको खुशियाँ का, खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे, कुछ महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है तुला राशि। तुला राशि वाले जातकों, आपके ऊपर अब भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि रहने वाली है और खुशियाँ ही खुशियाँ प्राप्त होने वाली है। मन चाहे मुरादे पूरे होंगे और अपार सफलता प्राप्त होगी। अब आपके ऊपर साढ़े साती का कोई प्रभाव नहीं रहेगा। अब आपके जीवन में जो भी समस्याएँ चल रही थी, उन सभी समस्याओं का अंत होने वाला है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आपको आने वाले समय में अचानक अच्छा लाभ प्राप्त होगा। आपको अपने कुछ दोस्तों से मुनाफा मिल सकता है। अधिकारियों का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों को पदोन्नति होने की संभावना नज़र आ रही है। अनेक प्रकार के धन लाभ हो रहे हैं। लाभ के साथ साथ स्थितियाँ काफ़ी बेहतर हो रही है। महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ ले पाएँगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। अब भगवान शनिदेव के पार कृपा दृष्टि बरसेगी, मनचाही नौकरी मिलेगी। इसके साथ ही साथ इन लोगों के अटके हुए काम बहुत ही अब जल्द पूरे होने वाले हैं। आप अपने जीवन में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और आपके जीवन में सभी कष्ट दूर करेंगे भगवान शनिदेव। अपने अपने जीवन में तेज़ी से सफल होने से अब आपको कोई नहीं रोक सकता। व्यापार में तेज़ी देखने को मिलेगी, अपार सफलताएँ प्राप्त होंगी। जो कारोबार आपका रुका हुआ था वो कारोबार अब जल्दी से पूरा होने वाला है। धन संपत्ति के मामले में आप काफ़ी लकी रहने वाले हैं। अपार खुशियाँ प्राप्त होने वाली है। कई क्षेत्रों से आपको विशेष लाभ होगा। बता दें कि भगवान शनिदेव कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अगली राशि यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर, यानी कि चौथी जो राशि आती है वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी। अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे, व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी और लाभ के साथ साथ महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। सिंह राशि को भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बरसने से आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में लोकप्रियता बढ़ेगी। कुछ महत्वपूर्ण फैसले और डिसीजन ले सकते हैं। व्यापार में चल रहे घाटे का अब भरपाई कर पाएंगे और मुनाफा प्राप्त होगा। साथ ही मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा और मित्रों के साथ काफ़ी अच्छा वक्त और एंजॉय करेंगे। जो कुछ भी आपके कार्यों में रुकावट चल रही थी, परेशानियां चल रही थी, वो अब दूर होने वाली है। धन संपत्ति के मामले में आप काफ़ी लकी रहेंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, नई जॉब लगने की संभावना है। जीवन साथी से आपको संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। संतान की तरक्की से और उनके कामयाबी से आपका काफ़ी मन प्रसन्न रहेगा। बता दें कि स्टूडेंट के लिए अच्छा समय है, विद्यार्थियों के लिए बहुत खूबसूरत समय रहेगा। लिखाई पढ़ाई में मन लगेगा और शिक्षा में आपको बेहतरीन अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। बड़े संस्था में दाखिला लेने के लिए प्रयास रह सकते हैं। अच्छे कामों में आपको ज़्यादातर लाभ होता हुआ दिखाई देगा। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि है दोस्तों वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि का आपको बता दें कि अब आपको अपार खुशियाँ मिलेगी। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार में भी आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य आपका अधूरा है, वो कार्य आसानी से पूरा हो जाएगा। महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। जो कार्य आपके अधूरे पड़े हैं, उनमें आपको विशेष लाभ होता नजर आएगा। यानी कि इस समय आप ज़बरदस्त कामयाबी के शिखर पर रहेंगे और भगवान शनिदेव के अपार कृपा दृष्टि बरसेगी। भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बरसने से आपकी मन चाहे मुरादे पूरे होंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। जो कार्यभार आपका अधूरा था, वो कारोबार आपका पूरा होता नजर आएगा। महत्वपूर्ण सफलताओं के साथ साथ ऊंचाइयों पर रहेंगे, यानी बुलंदियों पर रहेंगे। भगवान शनिदेव इन पांच राशियों के ऊपर अपनी विशेष कृपा दृष्टि बरसेगी। इनके ऊपर अब साढ़ेसाती का कोई भी यानी कि प्रभाव नहीं रहेगा। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा जय शनिदेव। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।